नमस्कार आप देख रहे हैं समाचेटीचेट यूपी हातर जिले में बदमासों के हुसले बुलन देर रात एनस तरानवे हाइवे पर अग्याद बदमासों ने बाइक सवार एक फाइनेंस कंपनी के कैमचारी को गोली मार करके हत्या कर दी हजारों की नगदी और मोवैल लूटा मामला थाना हातरस गेट छेतर के हतीसा बाइक पास का है जहां बाइक सवार तीन अग्याद बदमासों ने धनलश्मी फाइनेंस कंपनी में कारेत 35 वर्षिया आग्रा निवासी सतीस की बाइक में तकर मार दी और उसे गिरा दिया और ल यूबक की चीत पुकार सुनका भी जमा हो गई और लोगों की सुचना पर घटना इस तर पर पहुंची पुलिस ने गोली लगने से घायल यूबक को प्चार के लिए जिला अस्पतार बिजबाया जहां डॉक्टरों ने यूबक की गंभीर हालत को देखते हुए उसे आग कारी मौके पर पहुंच गए और मामले की जाश में जुड़ गए लेकिन इस घटना के बाद हातर्स पुलिस की कारिस त्याली पर सवाल उठना लाजमी है समाच 80 जैट के लिए हातर्स से हभीब खान के साथ पवन कुमार की रिपोर्ट तो क्या इस्तिती थी उसकी कुछ पदा चला कहां कैसे के वह आगरा का रहने वाला है बस इतना पता थिगा पर आख को सर एक फाइनेंस कर्मी के साथ सर लोट करकर अथ्टे की घीती सर क्या माप लाएं इस अधीश नाम के वखती है जो के अलिगड़ में एक पाइनस कंपनी में जनल अश्मी पाइनस कंपनी में काम करता है और यह रहने वाले आग्रा के थे और आग्रा से ही रात्री में दिखलेते हैं शाम को शे बजे अपने घर से अलीगड़ के दिए हात्रस अपर में एक हतीशा फुल के पास तीन बदमाशन के जाली रुपा करके इसे कुछ बत्तम बत्ता हुई उससे उनके नोरा फायर कर दिया गोली उनके पेट में लेगी थी और एक बैक शिन के लेग है जिसमें उनका मोबाइल और तीन हजार रुपए बताए गया है और एक बायमेटर डिवाइस इस नेकर के यह वहां से कुछा लागत है कोई सार रंजिस बताएगी थी क्या बताया है कुछ अब रंजिश के बारे में तो अब इसकी फर्जनों में बताया तो तहरीर दी उसके पुकरना कायम हो गया है और हम प्रहास कर रहा है कि सार्जी रंज